बहुत दर्द होता है जब कोई अपना बिना कुछ कहे सामने से चला जाता है मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था उस रात मैंने तरुन के चहरे पे एक निराशा देखी थी पता नहीं मैंने अपने प्यार का इजहार करके सही किया या गलत पर उसका चहरा देखके मैं ये जान चुकी थी कि ये वो सही वक्त नहीं था दोस्तों प्यार करना असान है पर उसका इजहार करना बहुत ही मुश्किल शायद मुझे उसे नहीं बताना चाहिए था लेकिन इससे अच्छा मौका भी तो नहीं था क्या उसे मेरी बात अच्छी नहीं लगी पता नहीं मैं बिलकुल एक असमंजस में थी कि मैंने सही किया या गलत दूसरे दिन ओफिस में भी मैं यही सोच रही थी कि जब तरुन ओफिस में आएगा तो पता नहीं मैं उसका सामना कैसे करूंगी उससे नजरें मिला पाउंगी या नहीं कुछ बोल पाउंगी या नहीं यही सब मेरे दिमाग में चल रहा था तब ही तरुल मेरी डेस्क पे आया मैंने उसकी तरफ देखा और वो कुछ बोले उससे पहले मैंने ही बोल दिया Sorry वो कुछ नहीं बोला शायद उसके पास कोई और ही कहानी थी उसने अपना फोन मुझे दिया और कुछ मेसेज़स पढ़ने के लिए कहा तरुन और प्रिया की मुलाकात आनलाइन चार्टिंग पे हुई थी और इतिफाक से शुरू हुआ रिष्टा इतना गहरा हो गया कि प्रिया ने तरुन से नंबर मांगा और रात को दस बजे कॉल करने का बादा किया पर ना उसका फोन आया ना कोई मेसेज तरुन की आखों में मुझे मेरे सारी सवालों की जवाब दिख रहे थे मेरा प्यार शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया था उस पल के लिए मुझे लगा जैसे मेरे जीने का मकसद खत्म हो गया अब मेरे सामने एक नई चुनाती थी जिस इनसान के सोचे बगर मेरा एक पल नहीं करता था क्या मैं उसे इतनी आसानी से भूल जाओ कमेंट में बताएं कि मुझे क्या करना चाहिए और मेरी तरह अगर आपने भी किसी से प्यार किया होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें